हमारे साथ इस वक्त इस पर ज्यादा चर्चा करने के लिए अदिति फडनीस जी जुड़ रही हैं, Political Editor हैं Business Standard की। हमारे साथ अंजुम आरा जुड़ रही हैं, प्रवक्ता हैं JDU की, और हमारे साथ नवल किशोर साहब जुड़ रहे हैं, RJD के प्रवक्ता हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, शुक्रिया। अदिति जी, सबसे पहले जो व्यक्ति घूम घूम कर शुरुआत में सबको लाने की कवायद, INDIA अलायंस को लाने में जिसने समझ लीजिए स्तंभ की तरह सबसे बड़ी भूमिका निभाई, वो अब ऐसा लग रहा है कि जाकर वापस बीजेपी की तरफ, NDA की तरफ जाने का उनका उन्होंने मन बना लिया है। कितनी बड़ी क्षति होगी? और एक सवाल इसके साथ ये भी जोड़ देता हूं, INDIA अलायंस को कितना नुकसान होगा और नीतीश कुमार पर जो पलटू राम का टैग लग गया है, क्या इस बार वो उसको आराम से जनता के बीच में, जनता उसको मान जाएगी, उनकी बात को सुन लेगी कि हर तीसरे चौथे महीने में सरकार बदलते रहते हैं?
मेरे ख्याल से नीतीश जी ने अपने, जैसा वो हमेशा करते हैं, अपनी पार्टी और अपने हित के लिए ये सोचा है कि शायद अब लालू जी के साथ ये यात्रा पूरी नहीं हो सकती है। सच पूछो अंकित, तो हमको ये बात करीब छः सात महीने पहले भाजपा, जिनका मैं नाम नहीं लूँगी, भाजपा के एक जनरल सेक्रेटरी ने इसका उल्लेख किया था।
हम्म।
जैसे ही लालू जी बाहर निकल के आए थे और सक्रिय, एक तरह से सक्रिय हो रहे थे राजनीति में, मनोज झा जो एमपी है राज्यसभा के, उन्होंने एक भाषण दिया था राज्यसभा में। उस भाषण में मतलब किस क्या उसका लबो-लुआब था वो तो दूसरी बात है, लेकिन उस भाषण में जो तलखी थी और जो उसका कुल मिला के जो नियत थी उसकी, वो यही थी।
हम्म। हम्म।
और उसी समय मैं उनके साथ ही बैठी थी इस समय, और उसी समय उन्होंने कह दिया था कि अब इन दोनों में अब ये नहीं चलेगा, JDU और RJD का रिश्ता।
हम्म। हम्म।
ये करीब छः महीने सात महीने पहले की बात है। और अभी हमने उनको दोबारा कहा कि सबसे पहले आप ही ने भांपा था, तो उनका जवाब ये था कि वो तो होना ही था।
हम्म। हम्म।
एक तरह से मेरे ख्याल से सबसे बड़ी बात यह है कि जब तक तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद के परिवार के सदस्य एक तरह से नीतीश जी और JDU की गिरफ्त में थे तब तक ठीक था, लेकिन अब मास्टर स्ट्रेटेजिस्ट जब उतर गया है मैदान में, तो उस परिस्थिति में शायद नीतीश जी अपने आप को
हम्म। हम्म। ठीक है। अंजुम आरा जी, कैसे कोई यकीन करेगा नीतीश जी पर? अगर फिर से पलटी मार जाएंगे तो लोग कहेंगे कि देखिए, जब इनकी, जब भी इनके स्वार्थ पे, खुद के स्वार्थ के ऊपर कोई बात होती है तो ये या तो बीजेपी के साथ चले जाते हैं, जब वहां दाल नहीं गलती है, इनको ठीक नहीं लगता है तो RJD के साथ आ जाते हैं। क्या ये जो कयास लगाई जा रही है कि नीतीश जी अब फिर से NDA में जाने वाले हैं, इसको मान लिया जाए सत्य वचन?
नहीं, मैं सहमत नहीं हूँ इन सारी बातों से। और ये लगातार हम लोग भी देख रहे हैं कि ये चर्चा का विषय बना हुआ है। ये ठीक है, ये मीडिया का अपना एजेंडा हो सकता है, लेकिन हम जैसे पॉलिटिकल वर्कर है या आम जनमानस में अगर ये बातें कहिएगा तो कहीं से ऐसा कुछ नहीं। कल जो आदरणीय नेता नीतीश कुमार जी के भाषण के बाद जो बातें शुरू हुई तो एक पोर्शन केवल दिखाया जा रहा है। मैं स्वयं वहां कल के उस कार्यक्रम में मौजूद थी। मैं थोड़ा सा मैं आपको अंकित बता देना चाहती हूँ कि आदरणीय नीतीश कुमार जी का जितना देर संबोधन रहा वो जननायक कर्पूरी ठाकुर साहब के संस्मरण को वो बोल रहे थे और उसी क्रम में उन्होंने कहा कि कर्पूरी ठाकुर जी ने कभी वंशवाद को नहीं चाहा और अपने बेटे का भी एग्जाम्पल दिया जो अभी हम लोगों के पार्टी के तरफ से माननीय सांसद है और विपक्ष के नेता है सदन में। उन्होंने कहा कि जब तक उनका जीवन रहा उनको उन्होंने कभी भी राजनीति में नहीं आने दिया, हम लोगों ने बनाया और मैं उन्हीं का अनुसरण करता हूं। तो वो एक प्रसंग और संस्मरण जिसमें ये वंशवाद की भी बातें थी जो कल से लगातार ये चर्चा का विषय है। हमारे नेता नीतीश कुमार जी के वो संस्मरण,
तो फिर नीतीश जी जा क्यों नहीं रहे? लालू नीतीश जी राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकलेगी, अलायंस पार्टनर हैं, NDA जो इंडिया गठबंधन बना है उसके सबसे प्रमुख चेहरे हैं नीतीश जी, तो उनको तो होना चाहिए। कांग्रेस सबसे बड़ा दल है, अगर वो वहां पर कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी कर रहा है तो उनको साथ में होना चाहिए।
अंकित जी, अंकित जी, ये बहुत ही मैं मानती हूँ कि ये इरिलेवेंट क्वेश्चन है। कल अगर आप ये सवाल उठाएं कि कल जनता दल यूनाइटेड का तीन लाख भीड़ थी, वहां पे राष्ट्रीय जनता दल या कांग्रेस के कोई नेता क्यों नहीं थे, इतना बड़ा इवेंट था, तो मुझे लगता है कि देखिए हर पॉलिटिकल पार्टियां अपने कार्यक्रमों को करती रहती हैं।
नहीं, आपने बुलाया था क्या उनको?
नहीं, कार्यक्रम करती रहती है कांग्रेस
पर आपने बुलाया था क्या कांग्रेस और RJD के नेताओं को? फर्क यही है ना, वो तो आपको इनवाइट करना है, आपने कहा हम जाएंगे नहीं।
नहीं, नहीं, वही ये तय ये ये तय तो हमारे आदरणीय नेता नीतीश कुमार जी को करना है, लेकिन ये कहना कि कांग्रेस के कार्यक्रम में वो वो जाएंगे कि नहीं, हर पॉलिटिकल पार्टियां अपना कार्यक्रम करती है, उसमें कोई ये इंडी इंडी गठबंधन का आईएनडीआई का ये कार्यक्रम नहीं है। उनका जो यात्रा है आईएनडीआई गठबंधन का वो नहीं, इस बेसिक प्रश्न को समझना होगा अंकित जी।
चलिए ए, एक चीज अदिति जी कम से कम समझ में आ रही है, भारतीय जनता पार्टी ने जो इंडिया गठबंधन को इंडी गठबंधन कहना शुरू करा था, अब जो JDU की प्रवक्ता हैं उनका भी वहां पर पहली प्रवक्ता होंगी इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस में से, जो उसको भी इंडी गठबंधन के नाम से आ, मैंने कम से कम बोलते हुए सुना है। अदिति जी क्या इसको भी,
अं, अंकित जी अगर मैं इंडिया कहूँ, अंकित जी अगर मैं इंडिया कहूंगी तो फिर अलायंस अलायंस मुझे अलायंस मुझे नहीं कहना होगा, मुझे अलायंस फिर नहीं कहना होगा,
मैम आप इंडिया कहेंगी तो मैं मैं तो इंडिया ही कहता हूं, मैं तो इंडिया ही कहता हूं। बीजेपी ने इसका बीजेपी ने इसका नामकरण इंडी गठबंधन किया है, आपने उसको अनुसरण किया है, मैंने इसमें अपनी तरफ से कुछ नहीं जोड़ा है।
अलायंस फिर मुझे नहीं कहना होता। जब मैंने अलायंस का जोड़ा तो मैं इंडी कहा, अगर मैं अलायंस नहीं जोड़ती तो मैं इंडिया कहती।
चलिए, तो तो अदिति जी, आ, क्या अंजुम जी जो कह रही हैं कि हम मीडिया जो है ज्यादा बात का बतंगड़ बना रहा है, कोई आग नहीं है, हम लोग जबरदस्ती में जो धुआं है वो देख रहे हैं, ऐसा हम लोग कर रहे हैं या फिर कुछ इससे ज्यादा बात है जितनी आपको समझ में आ रही है?
जी।
कहना बहुत मुश्किल है।
कौन धुआँ कर रहा है और कौन आग जला रहा है, ये तो हम तो नहीं कह सकते कम से कम, लेकिन बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि नीतीश जी के तेवर में बदलाव आया है और RJD भी उन पर तरी तर, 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 तरह से तरह तरह से हमला कर रही है।
हम्म।
और दोनों में उस तरह के सौहार्दपूर्ण संबंध नहीं है जो कि पहले हुआ करते थे, जबकि चाचा और मामा और इन सब चीज़ों की बात होती थी।
हम्म। जी।
तो
नवल नवल किशोर जी RJD के प्रवक्ता हैं। नवल किशोर जी, रोहिणी आचार्य जी किसकी तरफ हमला करके ये ट्वीट करा था और फिर डिलीट क्यों करा दिया अगर उन्होंने इतना महत्वपूर्ण ट्वीट करा था तो?
नहीं नहीं, डिलीट हो गया तो हमें लगता है उसको डिबेट में लाना भी नहीं चाहिए। और जिसको अगर अलग तरीके से पढ़ने की कोशिश या कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही थी, अब तो उसका कोई आधार ही नहीं बचा। और वो वो यह भी इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि अगर अगर हम खोजना शुरू करें कि जो नीतीश कुमार जी बोल रहे हैं वो RJD पे ही है और RJD जो ट्वीट कर रहा है नीतीश कुमार जी पे ही है, तब तो कोई डिबेट ही नहीं है। उन्होंने जिस जिस बात के की चर्चा नीतीश जी ने की थी वो तो पूरे देश में है। अगर अगर बेटा के परिवारवाद की बात की करनी है तो क्या अमित शाह जी के बेटे फायदा नहीं उठा रहे हैं? वो तो वो तो उनकी जन स्वीकार्यता वाली पोस्ट भी नहीं है। जो राजनीति में तो सौ परिवार होंगे भारतीय जनता पार्टी में जो परिवारवाद की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं, उनके जो अलायंस पार्टनर में है, वो चाहे लोजपा हो चाहे पहले जो लोग भी थे, वो सब उस परिभाषा में आते हैं। देखिए, बात वो नहीं है, बात जो सामने दिख रही है कि सरकार अच्छे से चल रही है, सरकार सत्तर दिन में दो लाख सत्रह हजार नौकरी दी है, सरकार ने जातीय गणना करा के आबादी के हिसाब से जो जो हिस्सेदारी है उसमें
नवल किशोर जी, मैं ये तो समझ सकता हूं कि आपका और अंजुम जी का, अंजुम आरा जी का ये परेशानी तो होगी, जब तक वो पूरी तरह से गठबंधन नहीं तोड़ लेते तो आप लोग ये बात कैसे कह देंगे। लेकिन ये तो कई बार पहले भी हुआ है ना। संशय इस बात पे बनता है नवल किशोर जी कि ये ऐसा तो हो नहीं रहा कि पहली बार हुआ है। नीतीश कुमार जी का जब मन करता है वो बीजेपी में चले जाते हैं, जब मन करता है वो आपके साथ आ जाते हैं। पिछला चुनाव आपको याद है, तेजस्वी यादव घूम घूम के नीतीश कुमार जी की बुराई करके ही उन्होंने चुनाव लड़ा था, जीत नहीं पाई अलग बात थी, फिर इसके बाद आप लोगों की सत्ता बन गई। तो क्या इस बात के लिए RJD तैयार है कि अगर नीतीश कुमार गठबंधन से बाहर निकलते हैं तो Bihar में जो लड़ाई है वो RJD कांग्रेस मिलकर लड़ लेगी NDA से?
नहीं, देखिए, इस इस तरह के जो काल्पनिक सवाल हैं उस पर विचार करने की इसलिए जरूरत नहीं है कि INDIA गठबंधन मजबूती से और जो भी उसमें कमियां हैं, चिंता का विषय है, उस पर चिंतन करके निर्णय ले रही है और आगे बढ़ रही है। ये परेशानी के कारण हो सकता है भाजपा के लिए वो तमाम तरह के उस तरह के कयास लगाए बैठे हैं। अगर भाजपा की आप बात कीजिए तो तो दिन रात उल्टा ही बात करते हैं। तो तो जो मेल मिलाप की जो बात आप कयास लगा रहे हैं वो कैसे हो सकता है?
हम्म।
यहाँ पे तो सरकार चल रही है अच्छे तरीके से।
अच्छा, तेजस्वी यादव जा रहे हैं क्या राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जब Bihar से निकलेगी?
देखिए, ये तो ये ये तो बात जो है वो उसी स्तर पे होगी, प्रवक्ता के स्तर पे इसका जवाब ना हमारे पास इस तरह की कोई सूचना है और नहीं पब्लिक जितनी जानकारी आपकी है उतनी जानकारी हमारी है।
अच्छा, क्योंकि आपने कहा कि बीजेपी का तो काम ही यही है, तो अब आप लोग मौका देते हैं बीजेपी को चुटकी लेने का, इसलिए बीजेपी चुटकी लेती है।
ले, ले।
जरा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से गिरिराज सिंह जी जो हैं उनका क्या रिएक्शन है वो सुनवा देते हैं आपको।
ये छह पांच का खेल चल रहा है, दोनों हार्ड बार्गेनर हैं। आप इधर के इधर क्या जब से हैं तब से बार्गेनिंग ही चल रहा है। आप देखें, ए, एक दिन RJD ने कहा कि लालू जी के आशीर्वाद से ये मुख्यमंत्री हैं, तुरंत नीतीश जी का मंत्री ने बयान दे दिया कि अमित शाह जी ने नहीं कुछ बोला है खिलाफ में। बस दूसरे दिन लालू जी पिता पुत्र पहुंच गए, घुटने टेक दिए। फिर जब नीतीश जी टाइट हुए, परिवारवाद पे हमला किया कर्पूरी जी के नाम पर, तो रोहिणी ने ट्वीट कर दिया। फिर जब टाइट हुए तो फिर वो ट्वीट हटा। ये छह पांच का खेल चल रहा है। और लाल नीतीश कुमार लालू जी को बार-बार बीजेपी की ओर इशारा करके ये डराते हैं। और मैं पहले भी कहा, एक गाना गाते रहते हैं, मैं मैके चली जाऊंगी तुम देखते रहियो, लेकिन मैके का दरवाजा बंद है ये वो नहीं बताते।
चलिए, मेरे पास क्योंकि वक्त बिल्कुल कम है, अदिति जी मैं अंत में आपसे ही एक सवाल ले लेता हूँ। ये जो आ, कुछ और बात हो रही है, वो कह रहे हैं कि मायके का दरवाज़ा बंद हो गया है, तो क्या बीजेपी ने मन बना लिया है कि अगर नीतीश कुमार जी इस बार आते हैं तो उनके लिए रास्ते बंद हैं?
मेरे ख्याल से बीजेपी में भी बहुत सारे दिग्गज हैं जो देख रहे हैं कि उनका सिंहासन डोल रहा है और नीतीश जी यदि आ गए तो उनको भी मुश्किल होगी। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, अमित शाह जो होम मिनिस्टर है, मेरे ख्याल से उनका बयान ज़्यादा ज़रूरी है बजाय गिरिराज जी के। हम ये नहीं कह रहे हैं कि गिरिराज जी किसी का कोई वर्चस्व नहीं है, लेकिन कुल मिला के मेरे ख्याल से अगर हम और तुम रिपोर्टर के तौर पर देखें तो सीरियसली किसका बयान तुम पहले।
जी। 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 बिल्कुल सही बात है। अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद अमित शाह, उनका जो वक्तव्य है वो आखिरी वक्तव्य है। लेकिन Bihar की राजनीति और INDIA गठबंधन का जो फ्यूचर है वो कम से कम बहुत ज्यादा, इसको अंग्रेजी में कहते हैं इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। और ये सिर्फ ना ये तय करेगा कि नीतीश कुमार का फ्यूचर क्या होगा, गठबंधन कौन सा बनेगा, बल्कि 2024 में INDIA गठबंधन का ही क्या भविष्य होगा ये भी Bihar से तय हो सकता है। हमारे सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।